Hello friend, welcome to my channel Lata Santani Creations. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ कीनवा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। दोस्तों, कीनवा ग्लूटन फ्री है तो इसे हम गेहूं की जगह खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने मेजरमेंट वाले कप से आधा कप कीनवा लिया है और उसे अच्छी तरह से धोया है जब तक कि पानी क्लीन न दिखने लगे। अच्छी तरह से धोने के बाद गैस ऑन करेंगे, पाट रखेंगे, उसमें कीनवा डालेंगे। हाफ कप कीनवा लिया है तो इसका 1.5 गुना पानी डालेंगे, 1.5 कप। स्वादानुसार नमक डालेंगे और ढक्कन लगाकर इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। अब चलिए कुछ वेजिटेबल्स कट कर लेते हैं। यहाँ मैंने लेवेंडर कलर की पत्ता गोभी ली है, इसे बहुत पतला पतला काट लेंगे। दोस्तों, कीनवा हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, इसीलिए इसके तरह तरह के व्यंजन बनाकर या फिर सैलेड बनाकर खाना चाहिए। दोस्तों, कीनवा में हाई न्यूट्रिशियंस कंटेंट है, इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है, इसमें भरपूर मात्रा में एमिनो एसिड है, तो स्पेशली vegetarian के लिए बहुत अच्छा सोर्स है। यह ग्लूटन फ्री है, इसे आप गेहूं की जगह यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस रहता है जो हमारे हड्डियों को मजबूत करता है। यह हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। यह ग्लूटन फ्री है तो ये वेट लॉस में भी हेल्प करता है। बेबी कॉर्न को हल्का बॉईल करके कट कर लिया है। अब चलिए लेटस को भी कट कर लेते हैं। चलिए देखते हैं कीनवा बॉईल हुआ है या नहीं। कीनवा अभी पका नहीं है तो इसे फिर से एक बार ढक कर पकाएंगे। अभी देखिए थोड़ा पानी भी है तो वो भी ड्राई हो जाएगा और हमारा कीनवा भी पक जाएगा। इसे लो फ्लेम पर 12 से 15 मिनट लग गए हैं। देखिए अब कीनवा अच्छी तरह से पक गया है। गैस ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। चलिए अब सैलेड के लिए ड्रेसिंग कर लेते हैं। इसके लिए मेजरमेंट वाले हाफ स्पून से 1 स्पून सोया सॉस डालेंगे, 1 स्पून ऑलिव ऑयल डालेंगे और 1 स्पून लेमन जूस डालेंगे, 1 स्पून बारीक कटी हुई लहसुन डालेंगे, हाफ स्पून ग्रेट की हुई अदरक डालेंगे। इन सब को मिक्स करके सैलेड में डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और टेस्टी भी लगता है। अब किनवा अच्छी तरह से ठंडे हो गए हैं। अब इसे एक बड़े बाउल में डाल लेंगे। कट किया हुआ लेटस डालेंगे, कट किया हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर से हमने बीज हटा दिए थे। येलो शिमला मिर्च डालेंगे, बेबी कॉर्न स्लाइसेस डालेंगे, कटे हुए रेड शिमला मिर्च डालेंगे, बारीक कटी हुई लेवेंडर कलर की पत्ता गोभी ऐड करेंगे। इन सब को एक अच्छा फ्लेवर और टेस्ट देने के लिए अनार ऐड करेंगे। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। किनवा और ढेर सारी वेजिटेबल्स मिक्स करने से यह काफ़ी हेल्दी बन गया है। इसे आप वेट लॉस के लिए डाइट मील के मेनू में ऐड कर सकते हैं। इस तरह के सैलेड से इजीली वेट लॉस होता है। अब जो हमने ड्रेसिंग बनाकर रखी थी उसे इसमें डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। दोस्तों देखिए कितना कलरफुल लग रहा है हमारा quinoa salad. आ गया ना मुंह में पानी, तो एक बार ज़रूर ट्राई करिए और इसका आनंद लीजिए और वेट लॉस भी इजीली कीजिए। टेस्ट को और थोड़ा बढ़ाने के लिए इसमें वाइट पेपर ऐड कर देते हैं और साथ ही ब्लैक पेपर भी ऐड करते हैं। हल्का सा नमक ऐड करेंगे और इसे मिक्स करके सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को ऑन रखिए, इससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। quinoa salad आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। quinoa salad तैयार है तो इसे सर्व कर लेते हैं। ऐसी ही हेल्दी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल पर आप विजिट कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करना ना भूलें। quinoa salad खाकर स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Take care, bye bye, thanks for watching.